डिबेंचर क्या है? What is debenture? यह एक ऋण का एक साधन है जिसके माध्यम से सरकार या कंपनी धन जुटाती है। यह इक्विटी शेयरों से भिन्न होता है। डिबेंचर खरीदने वाले वास्तव में कर्जदाता होते हैं। डिबेंचर जारी करने वाली कंपनी या संस्था गिरवी के तौर पर कुछ नहीं रखती। खरीदार उनकी साख और प्रतिष्ठा को देखते हुए डिबेंचर खरीदते हैं। डिबेंचर जारी करने वाली कंपनी या संस्था कर्जदाताओं डिबेंचर खरीदने वालों को निश्चित ब्याज देते हैं। कंपनी शेयर धारकों को भले ही लाभांश नहीं दे, लेकिन उसे कर्जदाताओं डिबेंचर धारकों को ब्याज देने ही होते हैं। सरकार द्वारा जारी किए जाने वाले ट्रेजरी बॉन्ड या ट्रेजरी बिल आदि भी जोखिम रहित डिबेंचर ही होते हैं, क्योंकि सरकार इस प्रकार के कर चुकाने के लिए कर बढ़ा सकती है या अधिक नोटों का मुद्रण कर सकती है। ऑफ शेयर फंड क्या है? What is off share fund? जिस फंड के अंतर्गत म्यूचुअल फंड कंपनियां विदेश से धन जुटाकर देश के भीतर विनियोजित करती हैं, उन्हें ऑफ शेयर फंड कह, कहते हैं। वेंचर कैपिटल क्या है? What is venture capitals? नए व्यवसाय की शुरुआत के लिए जुटाई जाने वाली पूंजियों को वेंचर कैपिटल्स या सह पूंजी या दायित्व पूंजी कहते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो निवेशकों द्वारा शुरू हो रही छोटी कंपनियां भविष्य में जिनके विकास की प्रबल संभावना होती है को उपलब्ध कराए जाने वाले पूंजी को वेंचर कैपिटल्स कहते हैं। कंपनियां ऐसे पूंजी जुटाने के लिए इक्विटी शेयर जारी करती हैं। फॉरवर्ड सौदा क्या है? What is forward contract? नकदी बाजार शेयरों के मामलों में या हाजिरी बाजार कमोडिटी के मामलों में की जाने वाला सौदा जिसका निपटारन भविष्य में की एक निश्चित तारीख को सुपुर्दी के लिए निपटाया जाता है। डेरिवेटिव क्या है? What is derivative? वैसी प्रतिभूति जिसका मूल्य उसके आंतरिक या एक से अधिक परिसंपत्तियों के ऊपर निर्भर करता है या उनसे प्राप्त किया जाता है। डी डेरिवेटिव दो या दो से अधिक पक्षों के बीच किए जाने वाले करार है। इसका मूल्य निर्धारण उन परिसंपत्तियों के मूल्य में होने वाले उतार चढ़ाव के आधार पर किया जाता है। आमतौर पर ऐसी परिस्थितियां, ऐसी परिसंपत्तियों में स्टॉक, बॉन्ड, जींस, मुद्रा, ब्याज दर और बाजार सूचकांक शामिल होते हैं। डेरिवेटिव का इस्तेमाल साधारणतः जोखिमों, जोखिमों की हेजिंग के लिए किया जाता है, लेकिन इसका प्रयोग सट्टेबाजी के उद्देश्य से भी किया जा सकता है। उदाहरण के तौर पर एक यूरोपियन निवेशक अमेरिकन कंपनी के शेयर को खरीदारी अमेरिकी एजेंसी से डॉलर का इस्तेमाल करते हुए करता है। शेयर अपने पास रखते हुए उसमें उसे विनिमय दर का जोखिम बना रहता है। इस जोखिम की हेजिंग के लिए वह निवेशक विशेष विनिमय दर के मुताबिक डॉलर को यूरो में परिवर्तित करना चाहेगा। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए वह मुद्रा का वायदा खरीद सकता है ताकि जब कभी वह अपने शेयर बेचे और मुद्रा को यूरो में परिवर्तित करे तो उसे विनिमय दर सबसे संबंधी हानि नहीं हो। ओपन एंडेड फंड क्या है? सतत खुली योजना म्यूचुअल फंडों की वैसी योजना है जिसकी, जिनकी कोई लॉक इन अवधि, वह पूर्व निर्धारित अवधि जिससे पहले निवेश किए गए पैसों की निकासी की अनुमति नहीं होती है। इन्हें यूनिटों की खरीद बिक्री तत्काल शुद्ध परिसंपत्ति मूल्य एनएवी पर कभी भी की जा सकती है। प्रतिभूतियाँ क्या हैं? प्रतिभूतियाँ निम्नलिखित प्रमाण पत्र होती हैं जो ऋण लेने के बदले दी जाती हैं। इनमें जारी की गई शर्तें एवं मूल्यों का उल्लेख होता है तथा इसका, इनका क्रय विक्रय भी किया जाता है। सरकार द्वारा जारी की जाने वाले बॉन्ड, तरजीही शेयर, ऋण पत्र आदि प्रतिभूतियों को श्रेणी में आती हैं। प्रतिभूति शब्द का इस्तेमाल व्यापक तौर पर किया जाता है। शेयर विभाजन। कोई कंपनी अपने महँगे शेयर को छोटे निवेशकों के लिए वही बनाने और उसके, उसे आकर्षक बनाने के लिए शेयरों का विभाजन करती हैं। अगर कोई कंपनी अपने शेयरों का विभाजन दो अनुपात एक में करती है तो उसका मतलब होता है कि शेयरों की संख्या दोगुनी कर दी गई है और उसका मूल्य आधा कर दिया गया है। मुद्रा का विनिमय मूल्य क्या है? जब देश की प्रचलित मुद्रा का मूल्य किसी विदेशी मुद्रा के साथ निर्धारित किया जाता है ताकि मुद्रा की अदला बदली की जा सके तो इसे मूल्य को मुद्रा का विनिमय मूल्य कहा जाता है। यह मूल्य दोनों देशों की मुद्राओं के आंतरिक क्रय शक्ति पर निर्भर करता है। मुद्रास्फीति क्या है? मुद्रास्फीति वह स्थिति है जिसमें मुद्रा का आंतरिक मूल्य गिरता है और वस्तुओं के मूल्य बढ़ते हैं, यानी मुद्रा तथा साख की पूर्ति और उसका प्रसार अधिक हो जाता है। इसे मुद्रा प्रसार या मुद्रा का फैलाव भी कहा जाता है। मुद्रा अवमूल्यन क्या है? यह कार्य सरकार द्वारा किया जाता है। इस क्रिया इस क्रिया में मुद्रा का केवल बाह्य मूल्य कम होता है, जबकि देसी मुद्रा विनिमय दर विदेशी मुद्रा के अनुपात में अपेक्षाकृत कम कर दी जाती है। तो इस स्थिति को मुद्रा मुद्रा का अवमूल्यन कहा जाता है। रेंगित हुई मुद्रास्फीति क्या है? मुद्रास्फीति का यह नरम रूप है। यदि अर्थव्यवस्था में मूल्यों में अत्यंत धीमी गति से वृद्धि होती है तो इसे रेंगती हुई स्फीति कहते हैं। अर्थशास्त्री इस श्रेणी में एक फ़ीसदी से तीन फ़ीसदी तक सालाना की वृद्धि को रखते हैं। यह स्फीति अर्थव्यवस्था को जोड़, जड़ता से बचाती है। रिकॉर्ड तारीख क्या है?
बोनस शेयर, राइट शेयर या लाभांश आदि घोषित करने के लिए कंपनियां एक ऐसी तारीख की घोषणा करती हैं जिस तारीख से रजिस्टर बंद हो जाएंगे। इस घोषित तारीख तक कंपनी के रजिस्टर में अंकित प्रतिभूति धारक ही वास्तव में धारक माने जाते हैं। इस तारीख को ही रिकॉर्ड तारीख माना जाता है। रिफंड ऑर्डर क्या है? यदि किसी शेयर आवेदन पत्र पर शेयर आवंटन की कार्रवाई नहीं होती है तो कंपनी को आवेदन पत्र के साथ संपूर्ण रकम वापस करनी होती है। रकम वापसी के लिए कंपनी जो प्रपत्र भेजती है उसे रिफंड ऑर्डर कहा जाता है। रिफंड ऑर्डर चेक ड्राफ्ट या बैंकर चेक के रूप में होता है और जारीकर्ता बैंक की स्थानीय शाखा में सामान्यतः सममूल्य पर भुनाए जाते हैं। लाभांश क्या है? विभाजन योग्य लाभों का वह हिस्सा जो शेयरधारकों के बीच वितरित किया जाता है लाभांश क्या कहा जाता है। यह करयुक्त और करमुक्त दोनों हो सकता है। यह शेयरधारकों की आय है। लाभांश दर क्या है? कंपनी के एक शेयर पर दी जाने वाली लाभांश की राशि को यदि शेयर के अंकित मूल्य के साथ व्यक्त की जाए तो इसे लाभांश दर कहा जाता है। इसे अमूमन फीसदी में व्यक्त किया जाता है। लाभांश प्रतिभूतियां क्या हैं? जिन प्रतिभूतियों पर प्रतिफल के रूप में निवेशकों को लाभांश मिलता है उन्हें लाभांश वाली प्रतिभूतियां कहा जाता है, जैसे समता शेयर, पूर्वाधिकारी शेयर। शून्य ब्याज ऋण पत्र क्या है? इस ऋण के डिबेंचरों या बॉन्डों पर सीधे ब्याज नहीं दिया जाता, बल्कि इन्हें जारी करते वक्त कटौती मूल्य पर बेचा जाता है और परिपक्व होने पर पूर्ण मूल्य पर शोधित किया जाता है। जारी करने के लिए निर्धारित कटौती मूल्य के अंतर को ही ब्याज मान लिया जाता है।